अब हम लोग देखने वाले हैं ब्लैक बुक से chemistry का अगला टॉपिक जो कि है Periodic Table and classification. तो देख में देखते हैं कि ब्लैक बुक में किस तरह के क्वेश्चंस दिए गए हैं, किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं प्रीवियस ईयर से, ठीक है। तो आगे बढ़ने से पहले, क्वेश्चन को डिस्कस करने से पहले हम लोग कुछ Periodic Table के बारे में कुछ कुछ चीज़ें जान लेते हैं जो कि आगे आने, आने, आने वाले क्वेश्चंस में होंगे, उससे रिलेटेड क्वेश्चंस, ठीक है। तो सबसे पहले तो जानते हैं कि जो पहला ग्रुप होता है, ठीक है, पहला ग्रुप जो होता है उसको बोलते हैं अल्कली मेटल, दूसरे वाले ग्रुप को बोलते हैं अल्कलाइन अर्थ मेटल, ठीक है। उसके बाद बीच वाले जो हैं, यहाँ से थ्री से लेकर के ट्वेल्व तक जि-, जितने भी ग्रुप्स हैं, जितने भी मेटल एलिमेंट्स हैं, सबको क्या बोलते हैं, ट्रांजिशन मेटल बोलते हैं। उसके बाद बात करें ये सेवनटीन वाले ग्रुप को, तो सेवनटीन वाले को क्या बोलते हैं, हेलोजन ग्रुप बोलते हैं, और एटीन वाले को बोलते हैं नोबल गैसेस, ठीक है। और बात करें हम लोग कि लेंथेनाइड सीरीज जो है वो फिफ्टी सेवन से स्टार्ट है, यहाँ पे देख सकते हैं लेंथेनाइड सीरीज, ठीक है, वो भी फिफ्टी सिक्स के बाद डायरेक्ट यहाँ पे आ गया है, ठीक है, क्योंकि अगर इसको यहाँ पे रखते जिसकी वजह से हमारा Periodic Table बड़ा हो जाता, इसलिए हम लोग उसको नीचे इंक्लूड कर दिए हैं। और लेंथेनाइड के बाद कितना है, एक्टिनाइड सीरीज है, ठीक है, जो कि एटी नाइन से स्टार्ट होता है। और क्या-क्या बातें हैं जो हमको इम्पोर्टेंट, हमारे लिए इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो बात करें कि Periodic Table में कितने ग्रुप्स हैं, तो ग्रुप हैं अठारह, ठीक है। इधर से इधर की ओर जाएंगे तो यानी कि ग्रुप बढ़ता है, वन टू थ्री ऐसे करके थर्टीन, और ये है एटीन, तो टोटल ग्रुप कितने हैं, एटीन ग्रुप हैं। उसके बाद बात करें पीरियड की, तो पीरियड कितने हैं, one two three four five six seven, total कितने, अ, पीरियड्स हैं, तो पीरियड है सेवन। तो ये आपको याद रखना है कि Periodic Table में सेवन पीरियड्स हैं और एटीन ग्रुप्स हैं। उसके अलावा और क्या याद रखना है, बात करें हम लोग कि, कि हम लोग अगर पीरियड में, ठीक है, ये नंबर वन पीरियड है, पीरियड में अगर इधर से इधर की ओर मूव करते हैं, यानी कि पीरियड सेम है लेकिन ग्रुप नंबर इंक्रीज हो रहा है, ठीक है, तो देखिएगा नंबर ऑफ सेल जो है वो सेम रह रहा है। यहाँ पे भी नंबर ऑफ सेल वन है, यहाँ पे भी नंबर ऑफ सेल वन है, लेकिन इलेक्ट्रॉन की संख्या इंक्रीज हो रही है। यहाँ पे इलेक्ट्रॉन कितना था, वन था, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन देखिए दो हो जा रहा है, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन अगर ग्रुप नंबर बढ़ रहा है तो इलेक्ट्रॉन भी, number of outer most electron जो है वो बढ़ जाएगा, लेकिन नंबर ऑफ सेल सेम रहेगा। अब बात करते हैं ग्रुप में। ग्रुप में अगर ऊपर से नीचे की ओर आते हैं तो यहाँ पे देखिए वन सेल था, यहाँ पे दो सेल हो गया, और नीचे जाएंगे तो तीन सेल हो जाएगा। इस तरह से अगर ग्रुप में ऊपर से नीचे आते हैं तो नंबर ऑफ सेल क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। तो ये सब याद रखना है आपको कि सेल कहाँ पे सिमिलर होता है और कहाँ पे इंक्रीज होता है। तो पीरियड में एक ही पीरियड का अगर है तो सेल सेम रहेगा, अगर एक ही ग्रुप का है, ठीक है, अगर पीरियड नीचे आते जा रहे हैं यानी पीरियड बढ़ता हुआ जा रहा है तो नंबर ऑफ सेल भी इंक्रीज कर जाएगा, ठीक है। उसी तरह से इलेक्ट्रॉन की बात करें तो इलेक्ट्रॉन क्या होगा कि ग्रुप में है तो इलेक्ट्रॉन पहले इलेक्ट्रॉन में, पहले सेल में कम होगा और बढ़ते जाएंगे हम लोग, अगर ग्रुप की ओर से 18 ग्रुप में आ जाएंगे तो वो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बढ़ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं आउटर मोस्ट में एक है और यहाँ पे आठ हो गए हैं, समझ में आ रहा है। तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बढ़ जाते हैं अगर हम लोग ग्रुप के अकॉर्डिंग मूव करते हैं तो। उसके बाद बात करें और, और कुछ कंसेप्ट है जैसे कि आयोनाइजेशन एनर्जी है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है, ठीक है। तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होता क्या है पहले उसको समझते हैं, दिमाग में बैठाना है आपको। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होता क्या है कि अगर एटम के पास इलेक्ट्रॉन को हम लोग लेकर के जाते हैं तो उसकी टेंडेंसी होती है कि इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करे, ठीक है। तो उसी टेंडेंसी को क्या बोलते हैं हम लोग, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बोलते हैं, ठीक है। अब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी किधर से किधर जाने पे बढ़ता है, तो इलेक्ट्रॉन ऊपर से अगर ऊपर से नीचे की ओर आएंगे तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होगा, कम होगा, और लेफ्ट टू राइट जाएंगे तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ेगा। उसी तरह से साइज की बात करते हैं, साइज क्या हो रहा है, देखिए यहाँ पे साइज ऊपर से नीचे आ रहा है तो साइज क्या हो रहा है, बढ़ रहा है, और साइज अगर लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो साइज घटता है। याद रखना है आपको, ऊपर से नीचे साइज बढ़ता है और लेफ्ट टू राइट घटता है। उसके बाद बात करें एक और टर्म आएगा आयोनाइजेशन एनर्जी। अब आयोनाइजेशन एनर्जी फिर क्या होता है, तो आयोनाइजेशन हो, हो, एनर्जी क्या होता है, आपको अगर किसी को इलेक्ट, किसी से इलेक्ट्रॉन लेना है, ठीक है, किसी से इलेक्ट्रॉन लेना है, निकालना है, तो उसके लिए तो आपको एनर्जी देना पड़ेगा, तभी वहाँ से इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेगा। तो उसी एनर्जी को क्या बोलते हैं, आयोनाइजेशन एनर्जी बोलते हैं, ठीक है। उसी से रिलेटेड और एक टर्म है इलेक्ट्रॉन इफिनिटी, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन इफिनिटी में क्या होता है, आपको electron negativity, sorry electron affinity और आयोनाइजेशन एनर्जी लगभग लगभग सिमिलर, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी लगभग लगभग सिमिलर है, ठीक है। लेकिन होता क्या है, हम लोग आयोनाइजेशन एनर्जी में एनर्जी क्या करते हैं, देते हैं, ठीक है, जिससे एनर्जी एब्जॉर्ब होता है, और इलेक्ट्रॉन एफिनिटी में क्या होता है, एनर्जी रिलीज्ड होता है। तो यहाँ पे थोड़ा सा डिफरेंस है, ठीक है। तो आयोनाइजेशन एनर्जी क्या होता है कि अगर ऊपर से नीचे की ओर आएंगे, यानी कि ग्रुप में अगर ऊपर से नीचे की ओर आएंगे तो आयोनाइजेशन एनर्जी क्या होता है, कम होता है, और लेफ्ट टू राइट अगर जाएंगे तो आयोनाइजेशन एनर्जी क्या होगा, बढ़ेगा, ठीक है। तो आने वाले वीडियो में मैं आयोनाइजेशन एनर्जी, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी और इलेक्ट्रॉन एफिनिटी मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर दूंगा, ठीक है। अब बात करते हैं, अब क्वेश्चंस की तरफ आगे बढ़ते हैं हम लोग, ठीक है। Who publish the first recognisable, recognizable periodic table, किसने पब्लिश किया था रिकॉग्नाइज माने Periodic Table को सबसे पहले, तो ये हो जाएंगे मेंडलीव। मेंडलीव ने सबसे पहले Periodic Table को पब्लिश ये किया था, पब्लिश किया था। What is the chemical symbol of silver, तो सिल्वर का जो है केमिकल सिंबल क्या है, तो सिल्वर और गोल्ड का हम लोग को याद रखना पड़ेगा एटॉमिक नंबर के साथ, ठीक है। तो सिल्वर का जो सिंबल होता है वो होता है ए जी। बात करें सिंबल ऑफ टिन, टिन का सिंबल क्या होता है, क्योंकि नाम टिन है लेकिन हम लोग सोचते होंगे टी एन के या कुछ होगा, लेकिन होता क्या है, सिंबल एस एन होता है। उसके बाद बात करें what is the chemical symbol of arsenic. Arsenic में भी कंफ्यूजन होता है, इसलिए एग्जाम्स में पूछे जाते हैं कि ए आर है या ए एस है सिंबल, तो इसका सिंबल है ए एस है, ठीक है। उसके बाद बात करें हम लोग, हम लोग को बहुत बार पूछा जाएगा, अभी थोड़ी देर आगे क्वेश्चन आएगा कि सिल्वर का एटॉमिक नंबर क्या है, गोल्ड का एटॉमिक नंबर है क्या है, तो सिल्वर और गोल्ड का हम लोग को एटॉमिक नंबर याद रखना है। तो सिल्वर का कितना होता है, 47 होता है, और गोल्ड का कितना होता है, 79। और बात करें और हम लोग को Periodic टेबल से क्या-क्या याद रखना पड़ेगा, एक बार फिर से ये कर दे रहे हैं, ठीक है। आपको ट्रांजिशन मेटल्स के एटॉमिक नंबर याद होना चाहिए जो फोर्थ पीरियड के हैं, ठीक है। क्या कौन-कौन से, scandium, titanium, vanadium, chromium, manganese, iron, cobalt, nickel, copper और जिंक, ये सारे याद रखने हैं, ठीक है। कि स्कैंडियम का 21 होता है, क्रोमियम का 24 होता है, क्योंकि पूछ लिया जाता है कि आयरन का एटॉमिक नंबर कितना होता है, तो 26 याद रखना पड़ेगा आपको, ठीक है। और बात करें और क्या क्या Periodic टेबल से क्वेश्चन बनते हैं। मान लीजिए कि आपको फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन वाला टेबल याद है कि इस तरह से फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन होता है और फ्लोरीन का एटॉमिक नंबर 9 है, तो आपको ये भी पता होना चाहिए। आपको अगर उस टाइम याद नहीं आता है तो आप कैलकुलेट कर सकते हैं कि क्लोरीन का 17 होगा। कैसे, देखिए होता क्या है, हम लोग फॉर्मूला पढ़े थे टू एन स्क्वायर, याद है कुछ, टू एन स्क्वायर वाला फॉर्मूला लगाएंगे, ठीक है। तो कितने का डिफरेंस आएगा, सबसे पहले में 2 का डिफरेंस आएगा, ठीक है। यहाँ पे फ्लोरीन ले लीजिए, ठीक है। फ्लोरीन, अ, पहले का, पहले में 2 का डिफरेंस अगर यहाँ से स्टार्ट करते हैं तो हाइड्रोजन के बाद कितने लिथियम आ रहा है, कितने नंबर पे, 3 नंबर पे, एटॉमिक नंबर कितना है 3, तो 2 का डिफरेंस आया। उसके बाद बात करें सोडियम का, तो 8 का डिफरेंस आ रहा है, ठीक है। तो पहले 2, उसके बाद 8, फिर से देखिए 8 का डिफरेंस आ रहा है, ठीक है, 11 आठ, आठ, आठ उन्नीस हो रहा है। उसके बाद क्या होता है, उसके बाद 18 होता है, ठीक है, 19 और 18 कितना होता है, 37। उसके बाद क्या होगा, उसके बाद होगा 32 32, ऐसे करके डिफरेंस आता है। तो आप अगर, आपको अगर लिथियम का पता है तो आराम से सोडियम का निकाल सकते हैं, ठीक है। Lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, francium. तो आपको अगर लिथियम का पता है 3 तो उसमें 8 जोड़ दीजिएगा, अगर सोडियम का पता है तो फिर से 8 जोड़ दीजिए, ठीक है। पोटेशियम का आ गया और उसमें कितना जोड़ेंगे, 18 जोड़ेंगे। उसके बाद 18 के बाद कितना जोड़ेंगे, 32 32 जोड़ेंगे। तो ये आता कहाँ से है, ये टू एन स्क्वायर वाला जो फॉर्मूला पढ़े थे हम लोग, ठीक है, मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन वाला, वहीं से आता है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं अब हम लोग, ये देख चुके हैं। What is the symbol of gold, gold का सिंबल क्या होता है, तो ये हो जाएगा A U. What is the chemical symbol of cobalt, cobalt, cobalt का केमिकल सिंबल क्या होता है, तो ये होता है सी ओ, ठीक है। गलत हो सकता है कि सी यू वहाँ पे ऑप्शन में दिया हुआ है, तो इसके लिए तैयार रहेगा। What is the chemical symbol of iron, iron का केमिकल सिंबल क्या होता है, तो ये होता है F E. What is the symbol of element having atomic number equal to 2, तो एटॉमिक नंबर जिसका 2 है उसका क्या सिंबल है, तो वो हो जाएगा हीलियम, ठीक है, H E. Next, Which is the which is the symbol of metal that occurs in liquid form at ordinary temperature. ऐसा कौन सा मेटल है और उसका सिंबल क्या है जो नॉर्मल टेम्परेचर पे, ऑर्डिनरी टेम्परेचर पे लिक्विड होता है, मेटल है फिर भी लिक्विड होता है, ठीक है, तो ये हो जाएगा मरकरी, जिसको बोलते हैं एच जी, ठीक है, मरकरी का सिंबल होता है एच जी। तो याद रखना है कि मरकरी जो है मेटल है फिर भी लिक्विड होता है। Potassium is a chemical element with symbol, तो पोटेशियम का सिंबल क्या होता है, के होता है। सोडियम का एन ए होता है। What is the symbol of element lead, lead का सिंबल क्या होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा P B. Next, an atomic an atom of element has atomic number 17 and mass number 36, the number of neutron in its nucleus. तो हम लोग ये वाला क्वेश्चन कर चुके हैं कि एटॉमिक नंबर बताता है नंबर ऑफ प्रोटॉन को और मास नंबर बताता है number of proton plus neutron को। तो माइनस कर देंगे एटो, एटॉमिक मास से एटॉमिक नंबर को, तो वहाँ से निकल जाएगा नंबर ऑफ न्यूट्रॉन, यानी कि 36 माइनस 17 कितना आ जाएगा, 19 हो जाएगा इसका नंबर ऑफ न्यूट्रॉन। नेक्स्ट बात करते हैं among the given element which comes first in the periodic table element, कौन पहले आता है, तो इसका आंसर हो जाएगा नियोन, ठीक है। कुछ ऑप्शंस दिए गए थे उसके अकॉर्डिंग करना था, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, नियोन हो जाएगा। In his periodic table Mendeleev could not assign the correct position to, तो मेंडलीफ ने क्या ऐसा करेक्ट पोजीशन किसका नहीं बता पाया था, तो ये हो जाएगा हाइड्रोजन का। हाइड्रोजन के बारे में उनको नॉलेज नहीं था, अभी भी देखिएगा तो हाइड्रोजन सबसे ऊपर रहता है Periodic Table में, ठीक है। तो उसके बारे में मेंडलीफ को कुछ नहीं समझ में आ रहा था कि क्या कहाँ पे पोजीशन देना है उसका। उसके बाद बात करें who gave the periodic law, किसने पीरियोडिक लॉ दिया था, तो ये हो जाएँगे मेंडलीफ, ठीक है। उसके बाद the number of neutrons present in an element having mass number two two six and atomic number eighty six, eighty eight, तो सेम क्वेश्चन आगे किए, 226 में से 88 माइनस कर देंगे तो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन निकल जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा 138। नेक्स्ट बात करते हैं what is the number of group and period in the modern periodic table, तो number of groups on period कितने होते हैं, थोड़ी देर पहले डिस्कस किए हम लोग, ग्रुप जो होते हैं वो 18 होते हैं और पीरियड कितने होते हैं, 7 होते हैं, ठीक है। Next the chemical property of an element depend, तो केमिकल प्रॉपर्टी जो है किसी भी एलिमेंट का किस पे डिपेंड करता है, तो ये डिपेंड करता है एटॉमिक नंबर पे, ठीक है। Next an element of atomic number 29 belongs to, अब 29 के बारे में पूछ लिया कौन सा एलिमेंट है जो कि 29 एटॉमिक नंबर है उसका, तो कौन सा है, ये डी ब्लॉक का एलिमेंट है, ठीक है। अभी थोड़ी देर पहले बताए थे कि हम ट्वेंटी, 21 से लेकर के आपको 30 तक याद होना चाहिए तभी कर पाइएगा। और ये, ये सारे कौन से ब्लॉक में होते हैं, डी ब्लॉक के होते हैं, जिसको ट्रांजिशन मेटल भी बोलते हैं, ठीक है। Next in the year 1917 attempt the attempted to group element with similar properties into group.
तो ये हो जाएंगे। डोबेराइनर साहब ने ऐसा किया था कि सिमिलर प्रॉपर्टीज़ को ग्रुप्स में सजाया था, यानी कि जिस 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 एलिमेंट का सिमिलर प्रॉपर्टीज़ था उसको ग्रुप्स अलग अलग ग्रुप दे दिया था, ठीक है, वो किया था सबसे पहले डोबेराइनर ने। नेक्स्ट बात करते हैं, atomic number is greater than that of barium. तो किसका एटॉमिक नंबर ग्रेटर है बेरियम से, तो इसका आंसर हो जाएगा गोल्ड। तो आपको गोल्ड का पता होना चाहिए कि एटॉमिक नंबर कितना होता है, एटॉमिक नंबर 79 होता है, ठीक है, तभी आप, आप लोग कर पाएंगे कि कौन ग्रेटर है कौन छोटा है, ठीक है। Atomic number is greater than that of bromine, तो ब्रोमीन का पहले पता होना चाहिए, फ्लोरीन क्लोरीन ब्रोमीन, ठीक है। तो फ्लोरीन का अगर 9 पता है तो बाकी सब भी पता हो जाएगा। ब्रोमीन अभी बताए थे टू एन स्क्वायर वाला फॉर्मूला लगा करके, ठीक है। तो पूछा गया है किसका बड़ा होता है, तो वो हो जाएगा सिल्वर का। सिल्वर का कितना था, 47 पढ़े थे हम लोग सिल्वर का, ठीक है, ए जी, ठीक है। तो एक बार फिर से Periodic Table देख लीजिए, सिल्वर कहाँ पे है और ब्रोमीन कहाँ पे है। तो ब्रोमीन कहाँ पे है, यहाँ पे, ठीक है। ब्रोमीन का 35 है और, अ, सिल्वर का कितना है, 47 है, ठीक है। तो ब्रोमीन से आगे, अ, ज़्यादा एटॉमिक नंबर है किसका, सिल्वर का। नेक्स्ट बात करते हैं, तो आपको ये याद रखना ही पड़ेगा, ठीक है, कि फ्लोरीन क्लोरीन ब्रोमीन का कितना एटॉमिक नंबर है, तभी कर पाइएगा। In mod, in the, in modern periodic table has 18 vertical columns known as group and horizontal rows known as periods, ठीक है। तो कितने पीरियड बोला गया है कि 18 तो वर्टिकल कॉलम है जिसको बोला जाता है ग्रुप्स, तो हॉरिजॉन्टल कॉलम्स को पीरियड बोला जाता है, वो कितने हैं, तो वो हो जाएंगे 7। नेक्स्ट बात करते हैं, what is the atomic number of element ice, einsteinium. तो आइंस्टाइन के नाम पे रखा गया था एक एलिमेंट का नाम आइंस्टीनियम, उसका एटॉमिक नंबर कितना है, तो ये हो जाएगा 99। नेक्स्ट बात करते हैं, which element precede carbon in the modern periodic table. Carbon से पहले कौन सा एलिमेंट है जो कि Periodic Table में है, वो है बोरोन, ठीक है। बोरोन के बाद कार्बन आता है, उसके बाद नाइट्रोजन आता है। तो वही चीज़ पूछा गया था कि कार्बन से पहले यानी कौन, अ, एलिमेंट है, तो वो हो जाएगा boron. Which scientific, which scientist arrange the periodic table of element in the order of atomic masses. तो कौन से साइंटिस्ट ने अरेंज किया था Periodic Table को इन इंक्रीजिंग एटॉमिक मासेस, तो वो हो जाएगा मेंडलीफ ने अरेंज किया था, ठीक है। तो हम लोग अभी जो पढ़ते हैं periodic table, modern periodic table, वो एटॉमिक मास पे बेस्ड नहीं है, वो एटॉमिक नंबर पे बेस्ड है, ठीक है। लेकिन मेंडलीफ ने क्या किया था, एटॉमिक मास पे सजाया था उसको। Is not a halogen group, कौन सा है जो कि हेलोजन, हेलोजन ग्रुप एलिमेंट नहीं है, तो हम लोग पहले ही देख चुके हैं कौन सा हेलोजन ग्रुप होता है, फ्लोरीन क्लोरीन ब्रोमीन वाला हेलोजन ग्रुप होता है, तो उसमें देखते हैं कौन सा नहीं है, तो वो हो जाएगा ग्रा-, ग्राफीन। नाम सिमिलर लग रहा है, फ्लोरीन क्लोरीन ग्राफीन, लेकिन ग्राफीन नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, the horizontal rows in Mendeleev periodic table are called. तो हॉरिजॉन्टल रोज को क्या बोलते हैं, द हॉरिजॉन्टल रोज, आ, उसको क्या बोलते हैं, पीरियड्स बोलते हैं। हॉरिजॉन्टल रोज जो है उसको पीरियड बोलते हैं और कॉलम्स को ग्रुप्स बोलते हैं। विच एलिमेंट और chemical compound has highest density? Periodic table में सबसे ज़्यादा डेंसिटी किसका है? तो ये हो जाएगा ओस्मियम का, ठीक है। ये बहुत बार पूछा जाता है कि किसका सबसे ज़्यादा डेंसिटी है, तो ये हो जाएगा ओस्मियम का। What is the most abundant and lightest gas in the universe? सबसे ज़्यादा मिलने वाला और सबसे हल्का जो यूनिवर्स में है गैस वो कौन सा है? तो वो हो जाएगा हाइड्रोजन, ठीक है। Next, oxygen molecule and hydrogen chloride is, तो ऑक्सीजन मॉलिक्यूल और हाइड्रोजन क्लोराइड क्या है? ये डायटोमिक है। जैसे O2 को अक्सर ऑक्सीजन की बात करें तो ऑक्सीजन को हम लोग सिर्फ O नहीं लिखते हैं, O2 लिखते हैं। उसके बाद हाइड्रोजन क्लोराइड भी क्या है? डायटोमिक है, HCl होता है, ठीक है। Next, in the periodic table of element on moving from left to right, तो वही वाला क्वेश्चन आ गया अब जो हम लोग आगे डिस्कस किए कि लेफ्ट टू राइट मूव करने पे across the period atomic radius और मेटालिक कैरेक्टर क्या होता है? Increase, sorry left to right move करेंगे तो डिक्रीज होता है और ऊपर से नीचे आने पे एटॉमिक रेडियस क्या होता है? इंक्रीज होता है, ठीक है। और मेटालिक कैरेक्टर की बात करें तो मेटालिक कैरेक्टर भी क्या होता है? पहले हम लोग अल्कली मेटल पढ़ते हैं, उसके बाद अल्कलाइन मेटल पढ़ते हैं, उसके बाद ट्रांजिशन मेटल पढ़ते हैं, ठीक है। तो आहिस्ते आहिस्ते क्या होता है, मेटालिक कैरेक्टर भी डिक्रीज कर रहा होता है, ठीक है। लेफ्ट टू राइट जाएंगे तो मेटालिक कैरेक्टर भी डिक्रीज कर रहा होता है। द मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट, तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हम लोग पढ़ चुके हैं, समझा चुके हैं आपको, ठीक है। वो क्या हो जाएगा? फ्लोरीन। सबसे जो Periodic Table में सबसे मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव जो है वो है फ्लोरीन। तो हम लोग बता देते हैं फिर से कि ऊपर से नीचे आएंगे तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होता है, लेफ्ट टू राइट जाएंगे तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ता है, जिसकी वजह से फ्लोरीन का सबसे ज़्यादा होता है, ठीक है। इज लीस्ट मेल्टिंग पॉइंट किसका है जो सबसे लीस्ट मेल्टिंग पॉइंट है? तो ये हो जाएगा मरकरी, क्योंकि मरकरी जो है नॉर्मल टेम्परेचर भी लिक्विड फॉर्म में होता है, ठीक है, नॉर्मल टेम्परेचर पे भी लिक्विड फॉर्म में होता है। नेक्स्ट बात करते हैं shows exception to the octet rule. तो हम लोग जानते हैं कि ऑक्टेट रूल को पूरा करने के लिए आठ इलेक्ट्रॉन तो चाहिए आउटर मोस्ट में, लेकिन कुछ ऐसे भी हैं जो जो एक्सेप्शन है, तो वो कौन कौन से हैं? बोरोन है। उसके अलावा और कौन कौन सा है ऑप्शंस के, ऑप्शंस के अकॉर्डिंग तो बोरोन आ गया, तो यहाँ पे हो जाएगा फॉस्फोरस है, बोरोन है और नाइट्रोजन है, ठीक है, जो एक्सेप्शन शो करता है। और ये एक्सेप्शन जैसे पी पी एफ फाइव है, बी सी एल थ्री है और एन ओ है। नेक्स्ट, तो यहाँ पे देख सकते हैं स्ट्रक्चर ये कैसे एक्सेप्शन शो कराता है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग व्हाट इज माइक्रो एलिमेंट, तो विच इज माइक्रो एलिमेंट. तो माइक्रो एलिमेंट क्या होता है? प्लांट को उसके ग्रोथ के लिए और मेटाबॉलिज्म के लिए जो जो एलिमेंट्स चाहिए, अब यहाँ पे बोला है माइक्रो बोला है, माने कम अमाउंट में चाहिए उसको बोलते हैं माइक्रो एलिमेंट्स। और जो जो प्लांट को ज़्यादा अमाउंट में चाहिए जो जो एलिमेंट्स उसको बोलते हैं मैक्रो एलिमेंट। तो माइक्रो एलिमेंट में कौन आ जाएगा? क्लोरीन, ऑप्शंस के अकॉर्डिंग। और कौन कौन से होते हैं जो कि माइक्रो होते हैं? तो ये हो जाएगा chlorine, copper, iron, उसके बाद मैंगनीज, मोलिब्डेनम और जिंक, ठीक है, ये किसमें आते हैं? माइक्रो, माइक्रो एलिमेंट में। और मैक्रो में, मैक्रो में कौन कौन आता है? Carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, phosphorus, sulphur, potassium, calcium और मैग्नीशियम। मैंगनीज और मैग्नीशियम अलग अलग है, याद रखना है, ध्यान में रखना है, ठीक है। तो मैंगनीज जो होता है, मैग्नीशियम जो होता है उसको दर्शाते हैं एम जी से, जिसका एटॉमिक नंबर ट्वेल्व होता है, और मैंगनीज जो होता है वो ट्रां इसमें आता है, ट्रांजिशन मेटल में आता है, जिसका एटॉमिक नंबर कितना है? ट्वेंटी फाइव है, उसको दर्शाते हैं किसमें? एम एन। तो ये वाला क्वेश्चन बहुत बार आता है कि मैंगनीज का सिंबल क्या होता है या मैग्नीशियम का सिंबल क्या होता है। तो मैग्नीशियम का होगा तो एम जी, मैंगनीज होगा तो M N. Next, what is the common characteristics of element of same group in the periodic table? ठीक है, तो क्या कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स होता है अगर सेम ग्रुप की बात करें तो? सेम ग्रुप की बात करें तो हम लोग क्या बोले थे, electron in the outer most क्या होता है? सेम, माने आउटर मोस्ट में क्या होगा कि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन सेम होगा, ठीक है। और अगर ग्रुप्स में भागते हैं हम लोग आगे की ओर तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो होता है वो बढ़ जाता है, ठीक है। Next, the element with highest first ionization energy. तो बोला गया कि फर्स्ट आयोनाइजेशन एनर्जी माने एक ही इलेक्ट्रॉन निकालना है, उसके लिए आपको बहुत ज़्यादा इसकी ज़रूरत पड़ रही है, तो ये हो जाएगा हीलियम। क्यों? क्योंकि वो न्यूक्लियस से बहुत ज़्यादा पास है, तो न्यूक्लियस से जब बहुत ज़्यादा पास है तो उसका इलेक्ट्रॉन निकालने में आपको क्या लगेगा, बहुत ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत पड़ेगा, इसलिए हीलियम है, ठीक है। Next, which element exhibit the greatest tendency to lose electron? किसके पास ग्रेटेस्ट टेंडेंसी है, आसानी से इलेक्ट्रॉन को लॉस कर देगा, तो ये हो जाएगा लिथियम, ठीक है। Next, which group does not follow the Newland law of octave? तो कौन सा ऐसा है जो कि फॉलो नहीं करता है न्यूलैंड का रूल, तो ये हो जाएगा मैंगनीज और एच जी यानी कि मरकरी। बात करें न्यूलैंड ने तो पहले सजाया था एटॉमिक, एटॉमिक मास के बेसिस पर कि अगर हम लोग एटॉमिक मास के अकॉर्डिंग अरेंज करें तो आठवां जो एलिमेंट होगा वो पहले वाले से सिमिलर होगा, इसलिए इसका नाम दिया गया क्या, ऑक्टेव, लॉ ऑफ ऑक्टेव, क्योंकि ऑक्टेव का मतलब, ऑक्टा का मतलब होता है आठ, ठीक है। तो पहले वाले और आठवां वाला का प्रॉपर्टी सिमिलर होगा। लेकिन इस जब न्यूलैंड लॉ ऑफ ऑक्टेव आया था इस टाइम सिर्फ 56 एलिमेंट जो था वो नोन था, ठीक है। यहाँ पे कुछ मैं कंसेप्ट बता रहा हूँ जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आते हैं। तो ये पूछा जाता है कि न्यूलैंड के टाइम पे कितने एलिमेंट नोन थे, तो कितने थे, 56 एलिमेंट नोन थे। ये पूछा जाता है कि न्यूलैंड लॉ ऑफ ऑक्टेव में सबसे पहला एलिमेंट कौन सा था, तो ये हो जाएगा फर्स्ट एलिमेंट जो होगा वो होगा हाइड्रोजन। उसके बाद बात करें कि न्यूलैंड, न्यूलैंड का टाइम पे जो सबसे लास्ट एलिमेंट था वो कौन सा था, वो हो जाएगा थोरियम, ठीक है। थोरियम जो था वो लास्ट एलिमेंट था और फर्स्ट एलिमेंट कौन सा था, हाइड्रोजन। उसके बाद ये भी पूछा जाता है कि न्यूलैंड का जो लॉ है वो अप टू कितने तक वैलिड है, तो वो सिर्फ कैल्शियम तक ही वैलिड था, ठीक है। न्यूलैंड का जो लॉ था वो सिर्फ कैल्शियम तक ही वैलिड था, उसके बाद वैलिड नहीं था। और क्या क्वेश्चन पूछा जाता है कि न्यूलैंड का और एक कमी था कि उसने वो बोला था कि कोई भी नया एलिमेंट और नहीं डिस्कवर होगा, जिसकी वजह से उसने जगह वगैरह Periodic टेबल में जगह भी नहीं छोड़ा था, जिसकी वजह से उसका जो लॉ है वहाँ पे फ्लॉप हो जाता है, ठीक है। क्योंकि उस टाइम तो 56 ही एलिमेंट डिस्कवर हुए थे और उसने कहा था कि और डिस्कवर नहीं होगा, लेकिन आहिस्ते आहिस्ते डिस्कवर होते गए, इसलिए इसका लॉ फेल हो जाता है। तो जितने मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे सारे बता दिए। उसके बाद which element is most electronegative among arsenic, nitrogen and phosphorus, तो कौन सा सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है वो हो जाएगा इनमें से, वो हो जाएगा नाइट्रोजन, ठीक है। हम लोग जानते हैं कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी अगर लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो क्या होता है, कम से ज़्यादा होता है, ठीक है। ऊपर से नीचे आएंगे तो फिर क्या होगा, ज़्यादा से कम होगा। तो इनमें से देख लीजिए आर्सेनिक, नाइट्रोजन और फॉस्फोरस कहाँ पे है, एग्जिस्ट करता है, तो उसके अकॉर्डिंग हम लोग बता पाएंगे। Next, which statement is are incorrect regarding phosphorus, कौन सा है जो कि फॉस्फोरस के रिगार्डिंग गलत है, इनकरेक्ट बोला है, तो phosphorus reacts vigorously with water, बोला गया है कि फॉस्फोरस जो है वो वाटर के साथ रिएक्ट करता है बहुत विगरसली, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। फॉस्फोरस को, फॉस्फोरस बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होता है, इसलिए इसको वाटर में डाल के रखते हैं ताकि ताकि रिएक्शन ना हो जाए, ठीक है। और ये बात है, ठीक है, फॉस्फोरस को किस में डाल के रखते हैं, वाटर में। ये भी पूछा जाता है कि फॉस्फोरस को किस में रखते हैं, वाटर में रखते हैं। In a periodic table while moving from left to right in a period number of remains cell, हम लोग अगर Periodic टेबल में लेफ्ट टू राइट मूव करते हैं तो क्या चीज़ सेम रहता है, तो नंबर ऑफ क्या चीज़ सेम रहता है, तो हम लोग पढ़े हैं नंबर ऑफ सेल जो है S H E L L वो जो है सेम रहता है, ठीक है। Next, the heaviest naturally occurring element, तो थोड़ी देर पहले पढ़े थे कि डेंसिटी सबसे ज़्यादा किसका है, ओस्मियम का है। यहाँ पे बोला है नेचुरली अकरिंग जो है वो कौन सा है हेवीएस्ट, वो हो जाएगा यूरेनियम, ठीक है। नेचुरली बोल दिया है इसका मतलब कुछ ना कुछ आर्टिफिशियल भी होता होगा, तो यहाँ पे हेवी नेचुरली की बात किया तो ये हो जाएगा यूरेनियम। नेक्स्ट बात करते हैं what is the mass of four mole of aluminium atom, तो अल्मोनियम एटम के मास क्या होगा चार मोल का, ठीक है, तो ये हो जाएगा 108 ग्राम। आता कहाँ से है, ठीक है, अल्मोनियम का जो ये होता है, ठीक है, वो होता है 27 और चार मोल की बात किया है तो वो हो जाएगा फोर इंटू फोर, तो कितना हो जाएगा 108 ग्राम्स हो जाएगा। उसके बाद बात करें law of octave says that if the chemical element are arrange according to their atomic mass those with similar physical and chemical properties occur after each interval of. तो थोड़ी देर पहले ही बात किए थे हम लोग कि लॉ ऑफ ऑक्टेव नाम से ही पता चल रहा है ऑक्टा, ठीक है, ऑक्टा मतलब आठ होता है, यानी कि सात के बाद फिर से क्या होगा, रिपीटेशन होगा प्रॉपर्टीज़ का, तो ये हो जाएगा सेवन के बाद, ठीक है। Next, In a period from L I to F, यानी कि lithium to fluorine, ionization potential, तो लिथियम और इसमें आयोनाइजेशन, आयोनाइजेशन पोटेंशियल को हम लोग प्रिडिक्ट नहीं कर सकते, ठीक है। विच एलिमेंट इज लेंथेनाइड, तो कौन सा एलिमेंट है जो कि लेंथेनाइड है? थोड़ी देर पहले ही स्टार्टिंग में ही बताए थे कि लेंथेनाइड क्या-क्या होते हैं, एक्टिनाइड्स क्या-क्या होते हैं, तो वो टेबल भी एक बार आपको पढ़ना होगा, ठीक है। तो ले-, लेंथेनाइड कौन हो जाएगा? सीरियम हो जाएगा। हाईएस्ट इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी, सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन एफिनिटी किसका होता है? तो ये हो जाएगा क्लोरीन का। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी फ्लोरीन का होता है, इलेक्ट्रो एफिनिटी क्लोरीन का होता है। और इलेक्ट्रॉन एफिनिटी में क्या होता है, हम लोग एनर्जी रिलीज्ड होता है, और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में क्या होता है, एनर्जी देना पड़ता है, ठीक है। Next, which element is an actinide, तो एक्टिनाइड भी पूछ लिया, पहले लेंथेनाइड पूछा था, तो ये हो जाएगा curium. Which element is generally not a radioactive, तो रेडियो एक्टिव हम लोग जानते हैं कि लीड से स्टार्ट होता है, लीड के बाद जितने सारे एलिमेंट होते हैं वो सारे रेडियो एक्टिव होते हैं, तो वो पूछा है रेडियो एक्टिव कौन सा नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा जर्मेनियम। सिलिकॉन और जर्मेनियम तो सेमीकंडक्टर होता है, तो ये, ये तो रेडियो एक्टिव हो नहीं सकता है, ठीक है। The general name of element of the seventeen group, seventeenth group का जनरल नेम क्या होता है, तो हम लोग पढ़े थे सेवनटीन्थ को बोलते हैं हेलोजन ग्रुप और एटीन को बोलते हैं नोबल गैसेस। तो किसके बारे में पूछा है, सेवनटीन्थ के बारे में, तो ये हो जाएगा halogen. Next is negatively charge ion, कौन है जो कि नेगेटिवली चार्ज आयन हो सकता है, तो ये हो जाएगा iodine. Fluorine, chlorine, bromine, iodine, इसके आउटर मोस्ट में सेवन इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो वो क्या चाहेगा, इलेक्ट्रॉन लेना चाहेगा, तो इलेक्ट्रॉन लेने के लिए इलेक्ट्रॉन अगर लेगा तो उस पर क्या चार्ज आएगा, नेगेटिवली चार्ज आता है, इसलिए आयोडीन क्या है, नेगेटिवली चार्ज आयन है। Helium gas is filled in balloon because, helium को देखिएगा एटॉमिक नंबर कितना है, टू, यानी कि ये क्या है, बहुत हल्का होगा, ठीक है। नंबर ऑफ न्यूट्रॉन समझ ही रहे हैं, क्योंकि हम लोग जो मैटर करता है कि नंबर ऑफ न्यूट्रॉन कितना है वो, वो उतना ज़्यादा भारी होता है, ठीक है। तो हीलियम, हीलियम का एटॉमिक नंबर कितना हो रहा है, टू हो रहा है, तो जिसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा हल्का है, तो हल्का होने की वजह से बैलून में हम लोग इसको फिल करते हैं। इज़ नॉट डेवनियर ट्राइड, तो डेवनियर का एक कंसेप्ट था ट्राइड का कि तीन के बाद एक रिपीटेशन, तीन का क्या कंसेप्ट था इसका, इसने कहा था कि अगर एटॉमिक मास के अकॉर्डिंग अरेंज करेंगे तो पहले और तीसरे वाले का एवरेज जो होगा वो बीच वाले के बराबर होगा, ठीक है, इसने कहा था, इसका ये लॉ था, बट ये भी ज़्यादा दिनों तक नहीं चला, ठीक है, ये भी फ्लॉप हो गया। तो ये पूछा गया है कि किसके लिए आ, कौन सा नहीं था डोबेराइनर ट्रायड में, तो ये हो जाएगा नाइट्रोजन, फास्फोरस और गोल्ड। ऑप्शंस के अकॉर्डिंग था, तो किस किस के लिए वैलिड होता है वो भी देख लेंगे, ठीक है। किस किस के लिए वैलिड है, लिथियम, सोडियम और पोटेशियम के लिए वैलिड था। उसके बाद कैल्शियम, स्ट्रोंटियम और बेरियम के लिए था। क्लोरीन फ्लो, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, ये तीन ही इसका ट्रायड था जो कि सक्सेस रहा था, सक्सेसफुल हुआ था, बाकी सारे फ्लॉप हो गए थे, ठीक है। तो यहाँ ये तीन आपको याद रखना है कि lithium, sodium, potassium, calcium, strontium, barium, chlorine, bromine, iodine, ये तीन के लिए ही वैलिड था डोबेराइनर ट्रायड। उसके बाद बाकी सारा फेल है। नेक्स्ट बात करते हैं विच स्टेटमेंट इज करेक्ट, कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है, ये हो जाएगा NaCl has same equivalent weight and molecular weight. तो ये आता कहाँ से, इसको देखें हम लोग, ठीक है। तो ये आता यहाँ से है कि इक्विवेलेंट वेट और मोलिकुलर वेट्स का एक हम लोग रिलेशन पढ़े थे कि इक्विवेलेंट वेट जो होता है, यानी कि मोलिकुलर वेट जो होता है, मोलिकुलर वेट होता है इक्विवेलेंट वेट इंटू वैलेंसी के बराबर, ठीक है। मॉलिक्यूलर वेट किसके बराबर होता है, मॉलिक्यूलर वेट होता है इक्विवेलेंट वेट इंटू वैलेंसी, यानी कि हम लोगों ने इक्विवेलेंट वेट और वैलेंसी निकालना पड़ेगा तभी कर पाएंगे। तो NaCl का वैलेंसी कितना होता है, वन होता है। इक्विवेलेंट वेट की बात करें तो ये कितना हो जाएगा, इसका Na का ट्वेंटी टू पॉइंट समथिंग और इसका थर्टी फाइव, तो ये आ जाएगा फिफ्टी एट पॉइंट फाइव आ जाएगा। तो इसको कैलकुलेट करेंगे, जब वैलेंसी से डिवाइड करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, इक्विवेलेंट वेट आ जाएगा जो कि बराबर होता है। तो इसका इक्विवेलेंट वेट और मॉलिक्यूलर वेट दोनों ही बराबर है। नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग, the atoms of the group eighteen are, तो एलिमेंट्स जो होते हैं एटीन ग्रुप के वो उसको क्या नाम से बुलाते हैं, नोबल गैसेस, ठीक है। Next, element in periodic periods have same, तो पीरियड में क्या सेम होता है, एक ही पीरियड का अगर है तो उसका क्या सेम होगा, तो ये हो जाएगा नंबर ऑफ सेल, ठीक है। एक ही पीरियड का है तो नंबर ऑफ सेल सारे इक्वल होंगे। पीरियड के अगर पीरियड बढ़ते जाएगा तो नंबर ऑफ सेल भी क्या होगा, बढ़ते जाएगा। उसके बाद बात करें in modern periodic table while going from top to bottom in a group, तो हम लोग जब मॉडर्न Periodic Table में टॉप से बॉटम की तरफ आते हैं तो हम लोग जानते हैं साइज बढ़ता है। देखते हैं क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, साइज दिया है या कुछ और दिया है। साइज भी बढ़ता है और आयोनाइजेशन एनर्जी भी बढ़ता है, ठीक है। यानी कि इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए जितना ज़्यादा एनर्जी चाहिए उसी को बोलते हैं आयोनाइजेशन एनर्जी, तो आयोनाइजेशन एनर्जी भी बढ़ेगा। Next, the element in the middle of the periodic table are called, तो मिडिल में जो एलिमेंट्स होते हैं Periodic Table को उसको क्या बोलते हैं, ट्रांजिशन मेटल बोलते हैं, ट्रांजिशन एलिमेंट बोलते हैं। Next, which noble gas has highest molecular mass, तो कौन सा नोबल गैस है जिसका मॉलिक्यूलर मास ज़्यादा है, तो हम लोग जानते हैं कि जो नीचे होगा नोबल गैस उसी का सबसे ज़्यादा मॉलिक्यूलर मास होगा, तो ये क्या हो जाएगा, जेनन, ठीक है। ऑप्शंस के अकॉर्डिंग क्या था, जेनन था। इज मोनोएटॉमिक गैस, कौन है जो कि मोनोएटॉमिक है, तो ये हो जाएगा नियोन। नियोन क्या है, मोनोएटॉमिक है इससे। An element that does not occur in nature but can be produce artificially, कौन सा एलिमेंट है जो कि नेचर में तो अकर नहीं है लेकिन आर्टिफिशियली उसको प्रोड्यूस किया गया, तो ये हो जाएगा प्लूटोनियम, ठीक है।
ये क्या है, एक सिंथेटिक है। आ, बात करें हम लोग के जितने भी Periodic Table में एलिमेंट्स हैं उसमें 24 जो है वो आर्टिफिशियल हैं, ठीक है, सिंथेटिक एलिमेंट्स हैं। What is the atomic mass of zirconium? Atomic mass पूछा है जिरकोनियम का, तो ये हो जाएगा 91.22। नेक्स्ट बात करते हैं which of the following has lowest melting point. तो सबसे लो मेल्टिंग पॉइंट किसका कम था, ठीक है, लीड दिया हुआ है, जिंक दिया हुआ है, सिल्वर दिया हुआ है, टिन दिया हुआ है, ठीक है, तो इसके अकॉर्डिंग आंसर क्या हो जाएगा, टिन। याद रखना ये क्वेश्चन आया हुआ है इसलिए याद रख लीजिए डायरेक्ट कि टिन का जो होता है ये प्रैक्टिकली प्रूव किया गया है कि टिन का जो होता है वो सबसे लोएस्ट मेल्टिंग पॉइंट होता है, याद कर लीजिए इसको। तो ये इतने सारे क्वेश्चंस थे जो कि Periodic Table and क्लासिफिकेशंस से थे, ठीक है। होप सो, अ, समझ में आ रहा होगा। तो उसके बाद देखेंगे हम लोग अगला टॉपिक chemistry का।